नमस्कार, स्वागत है आपका इंडिया न्यूज पर और मैं हूं आपके साथ स्वाति सिंह। Monsoon में भले ही बारिश अच्छी लगती है, लेकिन इस मौसम में उमस कई बीमारियों को जन्म भी देती है। बारिश के मौसम में खाने पीने की आदतों में बदलाव होता है और गर्मा गर्म पकौड़े, भुट्टे समेत कई तरह की ऐसी चीजें खाने के लिए आप साफ तौर पर आपका मन करता है और आप खाते ही हैं। लेकिन ये फूड हैबिट्स आंतों की सेहत को नुकसान पहुंचाती है, क्या ये बात आप जानते हैं? ये स्वादिष्ट भोजन आपको किस तरीके से आपकी ये आ, नुकसान पहुंचा सकता है, कितनी बीमारियां आपके शरीर में घर कर रही हैं। आपको बता दें, ये मौसम पाचन की रफ्तार को धीमा कर देता है, जिससे पेट से जुड़ी बीमारियां परेशान करती हैं। Monsoon में हेपेटाइटिस ए और हेपेटाइटिस ई नाम के वायरस सबसे ज्यादा एक्टिव होते हैं। इसके कारण आंतों में इंफेक्शन हो सकता है। इस मौसम में पीलिया यानी वायरल, आपको बता दें, हेपेटाइटिस बढ़ जाता है। अक्सर बाहर का खाना खाने से कुछ लोग उल्टी, लूज मोशन, पेट दर्द, बुखार से जूझते हैं। इसे आप साफ तौर पर एक एक्यूट गैस्ट्रो एंटीराइटिस कहते हैं। इसमें आंतों में सूजन हो जाती है। जो लोग सलामोनेला नाम के बैक्टीरिया की चपेट में आते हैं उन्हें टाइफाइड हो सकता है। Monsoon के सीजन में हवा में उमस होती है। इसे आप ऐसे समझ सकते हैं कि इससे बैक्टीरिया को पनपने में मदद मिलती है। खाने में फंगस भी कुछ घंटे में ही लग जाती है। ऐसे मौसम में अगर सड़क किनारे बिक रहे फूड आइटम्स आप खाते हैं तो फूड पॉइजनिंग की आशंका बढ़ जाती है। भारत में फूड पॉइजनिंग एंट एम्बीबा एम्बोलो बैक्टीरिया, साफ तौर पर आपको बता दें कि ऐसे कई बैक्टीरिया होते हैं, ई कोलाई बैक्टीरिया और नोरोवायरस के कारण ज्यादा होती है। एंड अमीबा गंदे पानी और खाने के साथ शरीर में प्रवेश करते हैं। अब सवाल उठता है कि क्या घर के खाने से भी फूड पॉइजनिंग हो सकती है? ऐसे में आपको जवाब के तौर पर बता दें कि फूड पॉइजनिंग तभी होती है जब खराब खाना खाया जाए, फिर चाहे बाहर का या घर का। सिर्फ बाहर का ही नहीं, घर का खाने से भी ये बीमारी होती है। जो भी पकाएं छह घंटे में रख लें। आपको बता दें, प्रोटीन ज्यादा जल्दी खराब होता है। दाल तीन से चार घंटे बाद ही खराब होने लगती है। जब भी खाने का रंग बदले या खट्टा हो, सफेद परत या बुलबुले दिखें तो समझ जाएं खाना खाने लायक नहीं है।
खराब पानी का इस्तेमाल भी फूड पॉइजनिंग करता है। कुछ लोग बाहर से स्प्राउट्स खरीदते हैं, किसी को नहीं पता वह कैसे पानी में भिगोए गए हैं। ठीक वैसे ही पिज्जा, बर्गर या रोटी का आटा अगर गंदे पानी में गूंदा गया हो तो वह बीमारी का कारण बनता है। आपको बता दें, टेंडा पैक जूस पीने से भी आपको बचना चाहिए। ऐसे में कई सवाल आते हैं। अक्सर लोग फ्रिज में आटा, दूध, दही कई दिनों तक रखते हैं, ये गलत है। आपको साफ तौर पर बता दें, फ्रिज में खाने की चीजें 24 घंटे तक ही रखें तो ही है। दूध, छाछ, दही इसके बाद खराब हो जाते हैं। बेहतर है कि छाछ, दूध या दही को तुरंत आप पी लें। फ्रिज में 24 घंटे से ज्यादा वक्त के लिए वही चीजें रखें जो आपको पकानी है। इस मौसम में हमेशा गर्म खाना खाएं, इससे बैक्टीरिया काफी हद तक कम होते हैं। लेकिन इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि गर्म खाना बीमार नहीं करता है। अगर खाने में खराब सब्जी का इस्तेमाल हो तब भी तबीयत बिगड़ जाती है। जैसे कि अगर मोमोज में गंदे पानी से धुली या खराब पत्तों वाली सब्जियां, गोभी, प्याज डाली गई हो या कोई भी सब्जी या आपको समोसे में परोसी गई हो, आलू डाले गए हो, किसी भी चीज में एक सब्जी का प्रयोग किया गया हो तो वह गर्म होने के बाद नुकसान पहुंचाएगी। वहीं क्या आप जानते हैं कि Monsoon में मीठा खाने से भी बॉडी में इन्फेक्शन बढ़ता है? आपको बता दें, आंतों की सेहत पर इसका बुरा असर पड़ता है। डॉक्टर से सलाह मांगी गई तो उन्होंने बताया कि बरसाती मौसम में खास तौर पर आइसक्रीम नहीं खानी चाहिए। इसके पीछे एक कारण है, साफ सफाई। आइसक्रीम कितने दिनों से और किस टेम्परेचर पर रखी गई हो किसी को नहीं पता। कई बार आइसक्रीम पिघलने के बाद दोबारा मल आपको साफ तौर पर उस कंडीशन में करके मिल जाती है। नमी की वजह से इसमें बैक्टीरिया पनप सकते हैं, इसलिए बारिश के मौसम में आइसक्रीम नहीं खानी चाहिए। वहीं कोई व्यक्ति Diarrhoea का शिकार है तो दूध या आइसक्रीम उसके लिए जहर है। जी हाँ, वहीं आपको एक चीज बताते चलते हैं। अंत में आपको बता दें कि पानी पाचन तंत्र के लिए नेचुरल दवा है। इस मौसम में हर रोज 10 से 12 ग्लास पानी पीने से शरीर की गंदगी निकल जाती है। बीमारियां आपके शरीर में घर नहीं करती हैं, पेट साफ रहता है और पाचन प्रक्रिया दुरुस्त रहती है। साथ ही डिहाइड्रेशन की समस्या भी दूर हो जाती है। ऐसे में आप अपने लाइफस्टाइल को बेहतर रखें, तमाम चीजों का ख्याल रखें, जिंदगी आरामदायक बनाने के चक्कर में जिंदगी को मौत के मुंह में ना डालें। ऐसी तमाम जानकारी के लिए आप हमारे साथ बने रहें, देखते रहें इंडिया न्यूज। धन्यवाद।